What's up everyone, welcome back to the channel तो प्रोराटा, प्रोराटा, प्रोराटा इस टॉपिक का इतना खौफ है तुम लोग के अंदर कि सर ये टॉपिक तो बहुत है मुश्किल है और शेर का प्रोराटा वाला क्वेश्चन बनेगा कैसे तो आज मैं तुम लोग को एक बड़ा क्वेश्चन कराता हूँ जिसमें की सारे कॉंसेट्स कवर करने ही कोशिश करते हैं आज पार वाला करेंगे, कल की वीडियो में प्रीमियम वाला कर लेंगे और देखते हैं प्रोराटा अलॉट्मेंट कैसे होता है किस तरीके से कंपनीज एड़ेस्ट करती हैं शेयर्स को और क्या-क्या उसके अंदर सिचुएशन आ सकती हैं पहले आसान के साथ शुरू करेंगे तो आज पार का इजी क्वेश्चन करा दूँगा फिर एक थोड़ टिपेगल कराऊँगा फिर प्रीमियम का इजी और फिर टेपेगल कंप्लीट बड़ा क्वेश्चन जो CBSC में 8 नंबर काया करता है जब सब्जेक्टिव होते हैं अब्जेक्टिव हो रहे हैं तो इसी में से वन मार्कर्स बनेंगे तो आजाओ जली से देखते हैं एक क्वेश्चन कैसा बनता है प्रो राटा से और कैसे आपको अजिस्मेंट्स करनी है लेट्स बिगेंग तो गाइस क्वेश्चन आता कैसे है तो सबसे पहले तो एक काम करो तुम लोग क्वेश्चन की फ्रेमिंग देख लोगी लिखके समझाने के लिए चीजें आसान बनाने के लिए इसको इस तरीके से लिखा है देखो कैसे क्वेश्चन आएगा आपके बास आपके बास आएगा कि ये कंपनी ने ओफर करे 50,000 शेर तुदा पबलिक जनता को 50,000 शेर ओफर करे वो शेर 10 रुपे का एक था, 10 रुपीज का एक था जिसमें अप्लिकेशन पे 3, अलॉट्मेंट पे 4, फर्स्ट कॉल पे 2 और सेकेंड कॉल पे बैलेंस मांगा गया दस रुपे का शेर है, अप्लिकेशन पे 3 रुपे, फिर 4 रुपे, फिर 2 रुपे तो देखो, 4, 5, 6, 7, 8, 9 रुपे हुए, तो सेकेंड कॉल पे कितना पैसा आएगा एक रुपे का बैलेंस, कितना बैलेंस आजाएगा? वन रुपीज का बैलेंस आजाएगा तो 10 में से application lotment first और second call यह इस तरीके से मांगी गई अब देखो जब company share issue करती है तो company को नहीं पता होता कि कितने लोग apply करेंगे जैसे for example कोई product market में आता है तो आपको तो ही पता ना कि कितने customer आ जाएंगे आपका product लेने के लिए तो shares में भी ऐसा ही होता है अब जन्ता क्या करती है जैसे suppose मुझे share लेने हैं तो मुझे application money भेजना तो कितने shares के लिए application आ गया 60,000 shares के लिए 60,000 लोगों ने कहा कि हमें share लेना है company के पास देने के लिए कितने shares है। 這麼 bei के पास देने के लिए कितने shares है। 50,000 या फिर किसी को सारे दे दो वो depend करता है अलग-अलग situations के इसाब से तो company adjustment करती है कि कितने shareholder suppose मैं 5 share मांग रहा हूँ तो मुझे 4 दे दिए आप 10 मांग रहे हो आपको 9 दे दिए क्योंकि सारे तो नहीं दे सकती company application 60 के लिए आया और देने कितने हैं बस 50 देने तो इस adjustment को proportionate adjustment को pro rata allotment बोलते हैं अब चीजों को आसान बनाने के लिए company ने क्या करा है देखो company ने कहा कि जो सबसे पहले वाले 10,000 shares थे उनको हमने पूरे 10,000 दे दिए यानि जो सबसे पहली 10,000 application आई होगी suppose मैंने बेजी यह 3 लोगों के नाम लिख लो 3 लोगों के नाम लिख लो यहाँ पर एक का नाम लिख लो हम लोग लिख देते हैं Rohan एक का नाम लिख देते हैं Sohan एक का नाम रख देते हैं Mohan suppose आप यह assume कर लो चीजों को आसान बनाने के लिए कि तीन लोगों ने shares मांगे सबसे पहले रोहन ने रोहन ने बोला कि मुझे 10,000 share चाहिए company ने इसको पूरे 10,000 दे दिये इसको बोलते है full उसने 10,000 मांगे, company ने 10,000 दे दिये फिर आया Sohan ये वैसे categories हैं ठीक है आप 20,000 मांग रहे हो लेकिन हम 20 ने दे पाएंगे कितने दे पाएंगे 15,000 फिर आया Mohan, Mohan ने मांगे 30,000 लेकिन company 50 में से 25 तो अलड़ी दे चुकी थी, 10 रोहन को और 15 रोहन को, तो कितने बचे 25 तो company इसको maximum दे ही 25 सकती थी, तो Mohan को company ने बोला 30,000 आपको चाहिए लेकिन हम इतने नहीं, आपको 25 दे पाएंगे तो ये तो हो गया full adjustment 10 पे 10, ये जो company ने adjustment करा है ना, देखो 20 वाले को 15, 30 वाले को 25 ये जो proportionate adjustment करा है इसको हम बोलते है, प्रोराटा allotment इसको क्या बोला आता है, प्रोराटा अब देखो हुआ क्या एक shareholder है जिसका नाम है चिंटू तुम्हें क्या लगा, चिंटू पिचर में नहीं आएगा ऐसा हो सकता है, हम question करा है और चिंटू पिचर में नहीं एक shareholder है जिसका नाम है चिंटू वो इस वाली category में है सोहन वाली category में category number 2 में इसने 2000 share के लिए apply करा था ध्यान से सुनना मेरी बाद 2000 share के लिए apply करा था और इसने बस application money दिया ना ये allotment दे पाया ना ये first call दे पाया ना ये second call दे पाया अब कभी भी over subscription का question आता है जैसे यहाँ पे 50 के जगा 60 के application ID तो आपको दोनों चीज़े पता होनी जरूरी है चिंटू की कि इसने apply कितने के लिए करा था और इसको share मिले कितने क्योंकि ये इस category में है इस category में कितने अगर आप 20,000 share मांग रहे हो तो आपको 15,000 share मिल रहे है यानि कि यहाँ पे जो ratio है वो है 4 ratio 3 अगर आप 4 share मांगते हो तो आपको 3 मिलते है हाँ या ना यही तो ratio बना कि अगर आप 20,000 मांग रहे हो तो आपको 15 मिल रहे है इस ratio को निकाल लिया करो ठीक है अब बात कर लेते हैं चिंटू की तो ऐसे आप एक formula बना लो रटने की जुरत नहीं है apply कितने करे और allot कितने हुए apply अगर 4 करे तो allot 3 हुए होंगे देखो apply अगर 20 के ले करा तो मिले 15 आप 20 upon 15 मिल लिख सकते हो अगर आपको इस चीज में दिक्कत आ रही है ठीक है अब देखो अगर 4 share मांगे मिले 3 चिंटू ने कितने मांगे थे 2000 तो चिंटू को कितने मिले होंगे कितने allot हुए होंगे इसका cross multiplication कर दो 3 into 2 6000 is equal to 4 allotment तो allotment is equal to 6000 divided by 4 1500 shares इसको मिले होंगे इसको कितने shares मिले होंगे 1500 तो always remember आपको पता होना चाहिए कि applied कितने और allotted कितने अगर company ने question ने आपको allotted दिया वा है तो यहाँ पे आप रख देना allot को रख देना उपर करना cross multiply है ठीक है चलो आप करके देखते हैं question होगा कैसे यह तो question होगा हमारे पास सबसे पहली entry क्या होती है देखो सबसे पहली entry होती है bank account debit bank account debit to share application account आपको application कितने shares पर आया application आया 60,000 shares पर तो 60,000 into 3 application तीन रुपे का था तो 60 पर 3 1,80,000 रुपेज अब आपको क्या करना है देखो जी share application account debit to share capital यहाँ पर तो 180 यह एज़ इस जितना application उपर इतना ही application नीचे अब देखो capital में कितना amount जाएगा capital में वो जाता है जितनी company को सच में capital चाहिए थी company को कितनी capital चाहिए यार company को 50,000 into 10 5,000,000 रुपेई capital चाहिए जिसमें से company ने application पे सिर्फ 3 रुपे वाँगे है तो 50,000 into 3 1,50,000 रुपीज ठीक है capital में हमेशा जाद रखो जितने actual में company ने share issue करे थे यह mind में रखना 50,000 into 3 150 इसका मतलब मुझे यहां से दिख रहा है कि 30,000 रुपे का difference आ रहा है 30,000 रुपीज एक्स्ट्रा है अब वो 30,000 रुपीज किस के एक्स्ट्रा होंगे कैसे एक्स्ट्रा होंगे देखो इन categories के एक्स्ट्रा है 15 into 3 45,000 रुपीज तो क्या 15,000 रुपीज एक्स्ट्रा होगे इसके 15,000 रुपे इसके फाल्तू है या नहीं है है ना देखो इसने बोला था 20,000 रुपे इसके फाल्तू होगे similarly मोहन मोहन ने मांगे थे 30,000 रुपे 3 रुपे के हिसाब से 90,000 रुपे इसके फाल्तू होगे कंपनी ने इसको दिये 25,000 रुपे 25,000 रुपे 3 के हिसाब से 75,000 तो इसके भी कितने पैसे एक्स्ट्रा होगे 15,000 15,000 रुपे यहां से एक्स्ट्रा होगे तो टोटल एक्स्ट्रा कितना हुआ पंदरा प्लस पंदरा तीस हजार फालत हुए है नहीं हुए देखो एंट्री में यहाँ पर डिफरेंस भी तीस हजार कही आ रहा है 180 अप्लिकेशन पे आई जबकि मुझे चाहिए थे सिर्फ 150 30 एक्स्ट्रा आ गए अब कंपनी क्या करती है ध्यान से मेरी बात को समझना कंपनी कभी भी एक्स्ट्रा पैसा वापिस नहीं देती कभी भी एक्स्ट्रा पैसा कंपनी वापिस नहीं देती कंपनी क्या बोलती है देखो भाई सुनो अगर आपने मेरे से 20,000 शेयर मांगे है मैंने आपको 15,000 तो दिये ही है ना मैंने आपको खालियात वापिस थोड़ी ना लोटा दिया अगर मैंने आपको खालियात वापिस लोटा दिया तो मैं आपको सारे पैसे वापिस कर दूँगा लेकिन मैंने आपको खालियात नहीं लोटा है मैंने आपको shares दिये हैं कितने shares दिये हैं 15,000 यह तो इतने shares के लिए तो आप मेरे shareholder बने ही हो तो इस scenario में अगर आपको 15,000 share मिले ही है तो मुझे 15,000 पर अभी आपसे allotment का पैसा भी तो लेना है यह 4 रुपे का allotment है तो 15,000 पर 4 रुपे यानि मुझे आपसे 60,000 लेने है अभी अगली ही call में अभी तो सिर्फ application दिया ने आपने 3 रुपे का allotment भी तो दो गया आप इन 15,000 share पर आपने 20,000 share मांगे थे मैं मान रहा हूँ मैंने आपको सिर्फ 15 दिये 15 तो दिये हैं तो 15,000 into 4 60,000 रुपी मुझे आपसे लेने है आप वहाँ पर ये 15 मत देना आप ये 15 माइनस कर लेना कि ये आप क्या है वे आप कितने दे देना 45,000 दे देना बस यानि ये जो 15,000 हैं क्या ये मैं allotment पर adjust कर रहा हूँ है ना कमनी बोल रही है कि आपका जो भी extra पैसा है हमने अपने पास रख लिया आप allotment पर इतना पैसा काट के दे देना जैसे advance fees हो जाती है ना मुझे किसी ने suppose 3000 fees दे नी दी उसने 5000 दे दी तो मैंने का ठीक है यार 2000 मैं बापस नहीं दे रहा आप next time 2000 कम कर ले रहा समझे ये होता है तो आपको क्या करना है जो पैसा एक्स्ट्रा है उसे कहां transfer कर दो allotment पर to share allotment कितना पैसा 30,000 15,000 तो इस वाली category का और 15 इस वाली category का क्योंकि इस से भी इसको भी 25,000 शेर तो दिये ही है आपने तो 25,000 पर 4 एक लाग उरपे तो इस से भी लेने है एक लाग में से 15,000 नहीं देगा यार 85 देदेगा ठीक है ना अचा यह adjust हो गया चलो अब allotment मांगते हैं अब कैसा सब का adjust हो गया allotment मांगो share allotment account debit कितना allotment मांगोगे आप लोग share allotment मुझे अगर debit करना है तो कितना allotment मुझे मांगना है मैं allotment मांगोगा 50,000 share पे 50,000 shares पे 4 रुपे के हिसाब से 50,000 पे 4 रुपे के हिसाब से 2,000,000 रुपे allotment मांगोगा 50,000 पे share allotment account debit to share capital 2,000,000 रुपे मैंने मांग ली आप सोचो आप क्या 2,000,000 में से ये 30,000 पहले ही आया हुआ है ये दोनों तो मना करेंगे ये बोलेंगे देखो जी 15,000 मैंने पहले दिये वे थे 15,000 मैंने पहले दिये वे थे ये इनके extra थे या नहीं थे 15,000 तो इसके और 15,000 पे इस category के तो टोटल 30,000 पहले से आये हैं तो आप allotment पे मिलना कितना था bank account debit to share allotment देखो share allotment debit हुआ 2,000,000 तो credit भी 2,000,000 होना था जिसमें से 30 पहले credit हो चुका है तो अब कितना credit होगा 170 इसी इसका ध्यान रखना 2,000,000 में से 30 पहले हो गया था न तो 170 ही होना है अच्छा लेकिन allotment पे चिंटु ने पैसा दिया नहीं देखो यह दिया चिंटु ने यह तीनों ही नहीं दिये यानि चिंटु ने allotment पे तो पैसा दिया नहीं तो allotment पे जो हो गया उसको बोलते है area is a loss for the company company उसको debit करती है call sin area debit अब बच्चे क्या गलती करके आते हैं examination में आप लोग क्या गलती करके आते हो कि आपको पता होता है कि चिंटु के पास कितने shares है 1500 share इसने यह 4 रुपे नहीं दिये तो यह गलती कराते हैं यह सीधा सीधा ऐसा लिखाते हैं कि 1500 share और 4 रुपे इसने नहीं दिये तो 6000 रुपीस का area is हो गया मुझे बताना comment section में कि आपको यही लगा था पहले नजर में कि क्या ऐसा हुआ लेकिन ऐसा नहीं है यह गलत हो जाएगा देखो चिंटु के शेर्स मांगे कितने थे चिंटु ने apply करा था 2000 share के लिए इसका मतलब चिंटु ने 2000 पे 3 रुपे के हिसाब से 6000 रुपीज का application भेजा होगा application कितना भेजा होगा 6000 रुपीज का और हमने चिंटु को शेर्स दिये कितने हैं how many shares चिंटु have got कितने shares है इसके पास मात्र 1500 share तो 1500 रुपे 3 4500 4500 रुपे मुझे चिंटु के रखने हैं ठीक है तो चिंटु के कितने shares sorry कितने रुपे extra हो गए 1500 1500 रुपीज चिंटु के extra हैं हमारे पास correct हो गए इतना गाम अब देखो एक चीज़ ध्यान से समझो अब जब मैं इससे allotment मांगूँगा तो मैं allotment कितने shares पे मांगने वाला हूँ चिंटु से इसको कितने shares दिये थे 1500 दिये थे इसने 2000 मांगे 2000 पे 3000-6000 हमने दिये कितने 1500 1500 पे 3000-4500 तो चिंटु का कितना पैसा फालतु है 1500 रुपे फालतु है या नहीं है हमने बोला ठीक है जी आपके पास 1500 shares है 1500 पे 4 allotment पे आपको 6000 देने थे जिसमें से आपके 1400 पेले आएवे है तो आप बस 4500 रुपे देथ tentang आपके ये due है ये आपको पैसा देना है क्योंकि 6000 में से 1500 इसका पहले आया वा है ये 1500 sir कहां पे हुआ included ये 1500 इस पैसे में included होगा ये जो आपने Allotment पे ट्रांसफर करा वा है क्योंकि इसी category में था ना चिंटू भी तो इसका हमने पैसा सारा 15 का पंदरा यहां डाल दिया 15,000 में से 1500 इसके होंगे लेकिन तुम लोग उसमें confused मत हो बज यह लेके चलो कि 6000 में से 1500 इसके पहले आये विद तो area कितना होगा actual में actual area होगा यह 4500 रुपीज का actual area कितना होगा 4500 रुपीज का 6000 नहीं होगा यह याद रखना 4500 का area होगया तो 170-4500 कितना पैड जाता है हमारे पास 170-4500 is 165-500 कितना पैसा आ जाएगा हमारे पास 165 500 क्योंकि वो नहीं दे पाया अब मांगते हैं first call sir first call मांगने की क्या entry बनेगी आओ जी number 5 share first call debit to share capital कितने shares थे total जिन पैसा लेना है 50,000 share 50,000 share पे first call कितने का था 2 रुपे का first call था 2 गा 50,000 into 2 1,00, 1,00 ठीक है यहाँ पे भी चिन्टू ने पैसा नहीं दिया तो bank account debit to share first call और जो पैसा चिन्टू ने नहीं दिया उसको क्या बोलते हैं हम लोग calls in area debit जेको share first call आ गया 1,00, share first call 1,00, area कितना है अब आप directly कर सकते हो यहाँ पे कि चिन्टू के 1500 share थे, 1500 पे दो 3,000 का area आ गया 1500 पे दो 3,000 रुपे का area आ गया सर अब directly कैसे कर सकते हैं देखो आप सीधा सीधा सोचो जितना भी advance था, वो advance बस allotment तक था यहाँ तक, call तक कोई भी advance नहीं गया था, यानि कोई भी ऐसी category नहीं थी, कोई भी ऐसा shareholder नहीं था, जिसमें call का पैसा भी advance में दिया हो, कोई नहीं था, maximum allotment तक वो था था तो हमें वहाँ पे शेयर कापिटल, पचास हजार शेयर पे, एक रुपे का है, पचास हजार रुपे, फिफ्टी थाउजंट आप यहाँ पे ले रहे हो, जब हमें रिसीव होगा, तो बैंक अगाउंट डेबिट, और, calls in area debit, to share second and final call, पचास हजार, area कितना बच्चों, 1500 share पे, चिंटु के वाद 1500 share थे न, 1500 पे एक, 1500 का area हो गया, तो 48,500 रुपीज हमें receive हो जाएंगे, 48,500 हमें receive हो जाएंगे, ठीक है, तो यह तो इनकी journal entries होती है, देखो, journal entries उम लोग को एक जबा कर देता हूं, screenshot लेना लेलो, question के, जो notes हैं, working notes वगयरा है, calculations हैं, वो यहाँ है, इसका भी आप लोग screenshot लेलो, काम आएगा, proper, ठीक है, अब देखो, आपको एक चीज समझनी है, अब हुआ गया है जी, अब चिंटु के share forfeit करने, forfeit करने, for feature की entry भी हमने सीखी हुई है, for feature की क्या entry होती है, entry number 9, share, capital account debit, अगर premium हो, तो premium भी debit करना पड़ता है, share capital account debit to, जिस call का पैसा नहीं मिला, या तो उस call का नाम लिख सकते हो, या call scenarios लिख सकते हो, अब देखो, मैं सब जगा call scenarios यूज करता है हूँ, यहाँ भी call scenarios, यहाँ भी call scenarios, यहाँ भी call scenarios, तो आप straightforward लिखो, two call scenarios, ठीक है, आपको call का नाम लिखने की जुरत नहीं है, आप सीधा call scenarios लिख सकते हो, अब अगर option में आपके बास दो option आए, MCQ में की अगर मैं बात करूँ, कि यहाँ पे call का नाम लिखा हो और call scenarios भी लिखा हो, ठीक है, तो शेयर का आपकल अगाउंट डेबिट, two call scenarios, two, share forfeiture, number of share forfeited कितने हैं, 1500, into called up पूरा 10 रुपे, तो 1500 पे 10, 15,000, यानि इससे 15,000 रुपे मांगे गए थे, area कितना हुआ, area हुआ, 4500, 4515, 6000, 603, 9000, area अगर आपको दिखाना हो, तो बस यह area का total कर दो, 3, plus 15, 45, plus 45, 9,000, 9,000 रुपे का area हो गया, 9,000 का area हो गया, it means हमें कितना पैसा मिला होगा इससे, यह balance में निकाल दो, 15-9 is 6, यह हमेशा balance में निकालते हैं, आपको पता है, यह वो हैं जो मांगा था, यह जो नहीं मिला, यह जो मिल गया, देखो कितना मिला होगा 6,000, देखो क्या, चिंटू से 6,000 यह मिले थे, चेक करो, देखो चिंटू ने कितना पैसा बेजाता application पे, 2,000 पे 3, 6,000, बेजाता या नहीं बेजाता, जिसमें से application पे, अब इसको रीशू करा गया है, लेकिन सारे शेयर नहीं, सिर्फ थाउजंट शेयर, थाउजंट रीशू करे गए हैं, ऐस फुली पेड फॉर एट, दस वाला आठ में, फुली पेड फॉर एट का मतलब दस वाला आठ में, चलो करते हैं, क्या entry मनेगी हमारे पास, bank account debit, bank account debit, दस वाला आठ में हैं तो share for feature भी debit करना पड़ेगा, share for feature debit, to share capital, दस वाला आठ में, दो रुपेगा for feature होता है, हजार share, आठ हजार, दो हजार, दस हजार, ठीक है, अब देखो, यह जो profit था, छे हजार का, यह कितने shares पे profit था, पंदरा सो shares पे, पंदरा सो shares पे, छे हजार का profit, हमने ratio करे हैं, सिर्फ और सिर्फ कितने एक हजार, तो मुझे एक हजार का profit चाहिए, बुझे प्रॉफिट चाहिए, एक हजार shares का, आठ देखो, पंदरा सो share पे, छे हजार, एक पे कितना, छे हजार अपॉन पंदरा सो, तो फिर 1000 पे कितना 6000 अपॉन 1500 इंटू 1000 ये मैंने आपको forfeiture ratio में सारे चीज़े सिखाई है 1500 पे अगर इतना तो 1000 पे कितना तो 1000 पे कितना 1000 पे कितना profit आ गया 4000 4000 रुपे का profit आ गया अब देखो 4000 रुपे का profit है 1000 shares पे जब forfeet करे थे 1000 share तो 4000 का profit हुआ जब रीशू करे 1000 shares तो कितना loss हो गया जब रीशू करे तो 2000 का loss हो गया तो कितना बचा ये profit बच गया ये जो profit है इसको transfer कर देते हैं हम capital reserve में तो इसके entry करूँगा share for feature account debit to capital reserve profit हुआ था 4000 का, चार में से 2 use हो गया दो बचा, इसको capital reserve में डाल 2000, 2000 तो इस प्रकार से हमारे पास usually बड़ा question होता है जो कि एक complete comprehensive question 8 number का CBSC में आया करता था अभी भी आएगा जब papers objective हो जाएंगे बढ़ इस this year क्योंकि paper objectives हैं तो आपको practice तो इसकी करनी चाहिए आपको entries को बहुत जादा full forms में या कोई लिखने की जुरत नहीं है वहाँ पे सब लिखावा होगा याद अपनी practice के लिए इस प्रकार के questions करो आपको ये वीडियो दो-दो बार तो देखना पड़ेगा तब ये question clear होगा आप लोग को ठीक है इस question पे वेज़द अगर आपकी book में कोई question है तो आप वो try कर सकते हो although एक वीडियो में बहुत जादा clarification नहीं आपाता एक question में नहीं आपाता ये topic ऐसा ये time लेता है तो आप इसी question को 2-3 बार एक बार वीडियो देखके एक दो बार खुद से करो मैं जब एक दो questions और करा दूँगा तब तुम लोग को बहुत clarity आजाएगी इस topic में और 4 questions जो मैं कराऊंगा वो sufficient होगे 8 number score करने के लिए ठीक है जब 1-1 markers आएंगे तो वो 20 में से बन जाएगा तो I think guys आज को हम इस वीडियो को इतना ही रखते हैं और उमीद कर रहा हूँ कि तुम लोग को चीज़े समझ में आई होंगी वीडियो को दो-दो बार जरूर देखना तब ही मज़ा आएगा तो this is it for today guys अगले class में तुम लोग को एक और question कराऊंगा इसी का और अच्छा question उससे और clarity आजाएगी Thank you so much everyone